चलिए आज की इस वीडियो में हम एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक कवर करने जा रहे हैं SSC GD Reasoning का। इससे पहले हम कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर कर चुके हैं, almost maximum syllabus SSC GD Reasoning का हम कवर कर चुके हैं। तो आज के दिन में आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं dice वाले, क्यूब dice वाले क्वेश्चंस आते हैं, हम वो कवर करने वाले हैं। एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता ही आता है इस सेट से। तो ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, एक ही पार्ट में हम खत्म कर देंगे। और हमेशा की तरह ये टॉपिक आपको किस तरीके से समझाया जाएगा, जैसे आपके पेपर में क्वेश्चंस आए हुए हैं, रिसेंट जो एग्जाम हुए थे उनमें जो क्वेश्चंस आए थे उनकी हेल्प से ही आपको ये टॉपिक समझा दिया जाएगा। तो इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ध्यान से समझना। किसी भी तरह का डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। बाकी आप बाद में डाउट पूछते हो मैं बताना चाहूंगा, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक प्रोवाइड करा जाएगा कमेंट सेक्शन में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पे जाकर टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, डिस्कशन चलती रहती है। सबसे पहले यहाँ पे दो बातों का समझना जरूरी है अगर आपको इस टाइप के क्वेश्चन को एग्जैक्ट वे में करना है एग्जाम में कम से कम समय में। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर एक हमारे पास dice है ना, dice की बात करेंगे। यहाँ पे dice को ओपन करके रख दिया गया, लूडो वाली गेम खेलते हो dice होता है, उसके सभी साइड्स को खोल के रख दिया हुआ है इस तरीके से, ठीक है। ये मैंने नंबरिंग अपने से कर दी, एग्जाम में किसी भी तरह की नंबरिंग आ सकती है। वो आपसे दो तरह के क्वेश्चन पूछता है। एक तो वो आपसे वो ये पूछता है कि जब इस dice को दोबारा से बनाया जाएगा, जिस तरह का dice आपके सामने होता है वो dice से क्यूब दोबारा से बनाया जाएगा, तो चार ऑप्शंस दिए जाएंगे। पूछा जाएगा बताओ कौन सा ऑप्शन ऐसा होगा जिसको फोल्ड करने पे बनेगा, या आपसे पूछा जाएगा बताओ कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो नहीं बन पाएगा इसको जोड़ने पे। इस तरह से पूछा जाएगा। तो कंसेप्ट एक ही लगने वाला है, आपको एक बात का ध्यान रखना है, वो होता है अपोजिट वाला कंसेप्ट। अपोजिट का मतलब क्या है, देखो जैसे मेरे पास ये मार्कर है, ये मेरे पास मार्कर का एक एंड, ये है मार्कर का एंड पॉइंट और ये फ्रंट पॉइंट। जब मैं ये मैंने ओपन कर दिया, ओपन करके मैंने अलग अलग रख दिया, जब मैं इसको कंबाइन करूंगा, जोड़ूंगा, ये एंड और ये एंड हमेशा अपोजिट ही रहेंगे। मैं ऐसा नहीं कर सकता कि अगर ये मार्कर इस तरह से बना हुआ है तो उसको मैं ऐसे लगा दूंगा, वो गलत हो जाएगा। जिस तरह की मार्कर की फॉर्मेशन दोबारा से चाहे जैसा मर्जी खोल दूं, जब बंद करूंगा तो ऐसे ही करना है। इसका मतलब अपोजिट हमेशा अपोजिट ही रहेंगे, ये कभी भी साथ में नहीं आने वाले हैं। यही आपको यहाँ पर भी ध्यान देना है, जो भी अपोजिट नंबर्स होंगे वो कभी भी साथ में नहीं आने चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। अगर अपोजिट वाले साथ ही में आ गए इसका मतलब काम खराब हो जाएगा। तो अपोजिट पहचानेंगे कैसे वो देखते हैं, धीरे धीरे और समझ आता जाएगा। जैसे देखो एक दो तीन चार पाँच छः, छह तरह के नंबर्स आपको देखने को मिल रहे हैं। जो यहाँ वाला बॉक्स होगा इसके अपोजिट क्या हो जाएगा, एक स्टेप छोड़ दो नेक्स्ट स्टेप पे आ जाओ। इसका मतलब यहाँ पर बात करी जाए फोर के अपोजिट में कौन रहेगा, फाइव रहेगा। टू के अपोजिट में कौन रहेगा, एक बॉक्स छोड़ दो, नेक्स्ट बॉक्स की तरफ चले जाओ, तो टू के अपोजिट कौन हो जाएगा, वन हो जाएगा। बच गया थ्री और सिक्स, ये अपोजिट हो जाएंगे। तो जब भी dice को इसको वापस बनाया जाएगा, सही प्रॉपर वे में अरेंज करा जाएगा, प्रॉपर एक dice बनाया जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखना है चार और पांच साथ में नहीं आने चाहिए, दो और एक साथ में नहीं आना चाहिए, तीन और छह वाला नंबर साथ में नहीं आना चाहिए। अगर ये नंबर साथ में आ गए, इसका मतलब वो dice गलत था, वो नहीं बन सकता था। बस ये कंसेप्ट ध्यान में रखना है। एक ये वाला कंसेप्ट हो गया। अब हम चलते हैं दूसरे कंसेप्ट की तरफ। पहले कंसेप्ट सीख लेते हैं, फिर क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। दूसरे कंसेप्ट में क्या है, हमारे पास दो तरह के dice होते हैं, एक होता है ऑर्डिनरी, एक होता है स्टैंडर्ड। कैसे पहचानना है कौन सा ऑर्डिनरी है कौन सा स्टैंडर्ड है? ये ऑर्डिनरी dice है, इसकी पहचान क्या है, जो भी आपको नंबर्स दिए गए हैं, देखो ये पांच और तीन का सम क्या है, आठ, तीन और दो का पांच, पांच और दो का सात। अगर किन्हीं भी दो नंबर का सम सात के बराबर आ जाएगा, इसका मतलब वो एक ऑर्डिनरी dice है। ये हमारे पास क्या आ गया, ऑर्डिनरी dice आ गया। क्लियर हो गया। इस अगर dice की बात करी जाएगी तो यहां पर देखते हैं चार और एक पांच, पांच और एक छह, पांच और चार नौ। यहाँ पे सम क्या है, यहाँ पे सम सेवन नहीं है, इसका मतलब यह एक स्टैंडर्ड dice है। तो ऑर्डिनरी dice क्या होता है, स्टैंडर्ड dice क्या होता है, ये आपने पहचान लिया, इसमें किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं आ रही होगी। अब यहाँ पर आपसे क्या पूछता है, आपसे यहाँ पर भी अपोजिट वाला फंडा पूछता है। यहाँ पर पूछता था बताओ, तो ये क्वेश्चन फिलहाल साइड पे रखते हैं, इसकी बात करते हैं। जैसे हमारे पास ये एग्जाम्पल आ गई, पेपर में इस तरह के क्वेश्चन आएगा। पहले पहचानो ये dice कौन सा है, किसी का सम सेवन बन रहा है? बिल्कुल भी नहीं बन रहा। क्या किसी का सम सेवन बन रहा है? हाँ, यहाँ पे सेवन बन रहा था। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे नंबर कुछ अलग से डाल देता हूँ। जैसे मैं नंबर यहाँ पे फोर डाल देता हूँ, एक नंबर में यहाँ पे वन डाल देता हूँ, है ना। मैंने इस तरह, या फिर ये काम करता हूँ मैं एक नंबर यहाँ पे मैं सिक्स डाल देता हूँ। अगर मैं इस तरीके से कर लेता हूँ तो अब मुझे देखने को मिल रहा है यहाँ पर भी सम सेवन नहीं है, यहाँ पर भी सम सेवन नहीं है। इसका मतलब ये कैसा dice है, ये ऑर्डिनरी dice है। अब आपसे वो पूछता है मुझे बताओ थ्री का अपोजिट क्या हो जाएगा, इस तरीके का पूछता है। तो आपने कैसे बताना है, आपको यहाँ पे कोई ना कोई कॉमन जरूर देखने को मिल रहा है। कौन सा नंबर कॉमन देखने को मिल रहा है, आपको फाइव कॉमन देखने को मिल रहा है। हम पहले इसका फाइव यहाँ पर लिखेंगे, फिर दूसरे वाले dice का भी फाइव लिख देंगे। जो कॉमन हमारे पास था हमने वो लिख दिया। उसके बाद क्लॉकवाइज मूवमेंट करनी, जैसे घड़ी के सुई, जो घड़ी के हैंड्स होते हैं वो मूवमेंट करते हैं, क्लॉकवाइज आपको भी वैसे ही आना है। तो फाइव के बाद क्लॉकवाइज मूवमेंट करोगे, वन आएगा और थ्री आएगा। इस बॉक्स में भी वही करना है, जो कॉमन वाला नंबर था उसके बाद क्लॉकवाइज मूवमेंट करोगे तो फोर और सिक्स आ जाएगा। ठीक है, ये नंबर्स मैंने अपने से अज्यूम कर लिए हुए हैं।
अब आपसे वो पूछता है वन का अपोजिट क्या हो जाएगा, वन का अपोजिट फोर हो जाएगा। थ्री का अपोजिट क्या होगा, थ्री का अपोजिट सिक्स हो जाएगा। सिक्स का अपोजिट थ्री, फोर का अपोजिट वन। सिंपल सा कंसेप्ट है। और अगर आपसे पूछता है कि पांच का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो पांच का अपोजिट पांच नहीं बोल देना है। देखो नंबर कौन सा मिस है, एक भी है, दो मिस था ना, तो पांच का अपोजिट क्या हो जाएगा, जो नंबर मिसिंग था, दो नंबर मिस था तो दो हो जाएगा। एक दो तीन चार पांच छह सभी हमारे पास आ गए। क्लियर हो रहा है या नहीं क्लियर हो रहा? अभी क्वेश्चन आएंगे और कंसेप्ट क्लियर होगा। एग्जाम्पल लेके चलते, मान के चलो यहाँ पे, यहाँ पे वन आ गया। अब इस केस में क्या हो गया, हमें फाइव वन फाइव वन देखने को मिल रहा है, दो नंबर यहाँ पर कॉमन आ गए, तो क्वेश्चन तो और सिंपल हो जाता है। फिर हमारे पास क्या हो जाएगा, थ्री का अपोजिट सिक्स हो जाएगा। ये वाला कंसेप्ट हमारे पास यहाँ पे लग जाएगा। अब दूसरे केस की बात करेंगे, जब स्टैंडर्डाइज हमारे पास आ गया, यहाँ पर आपसे पूछा गया बताइए फाइव का अपोजिट क्या हो जाएगा, तो सिंपल सा फंडा है, स्टैंडर्डाइज में क्या होता है, सम हमेशा अपोजिट का सेवन रहता है। तो फाइव का अपोजिट क्या होगा, हमें सम सेवन बनाना है, फाइव में टू ऐड करोगे तभी सेवन बनेगा, तो फाइव का अपोजिट टू हो जाएगा। वन का अपोजिट क्या होगा, वन में सिक्स ऐड करेंगे तभी सेवन होगा, तो वन का अपोजिट सिक्स हो जाएगा। इस फोर का थ्री अपोजिट, अपोजिट क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। क्यों, फोर में थ्री ऐड करूंगा तभी सेवन बनेगा। तो कंसेप्ट क्लियर है। जब हमारे पास ऑर्डिनरी dice होगा, दो या तीन dice दिए होंगे, इस तरह की हेल्प से आप बताओगे अपोजिट कौन सा है। जब स्टैंडर्डाइज होगा तो एक क्यूब हो, दो हो, तीन हो, चार हो, सिंपल सा कंसेप्ट लगने वाला है। आपको अपोजिट के केस में क्या है, सम सेवन बनना चाहिए। तो पांच एक चार, किसी का भी सम सेवन नहीं बन रहा था, एक स्टैंडर्डाइज था। अब जिस मर्जी का आपसे अपोजिट पूछ ले तो सेवन आपको बनाना है, इसका अपोजिट पूछ लिया तो five plus two seven, two opposite हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कंसेप्ट क्लियर हो रहा होगा। वन बाय वन अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर हो, एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आपको पता लग जाए। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में चल रहा होगा, यहाँ पर आपको कहा गया है when the given figure is folded to form a box, जब जो दी गई फिगर है इसको फोल्ड करके हम एक बॉक्स बना देंगे, which face can not be adjacent to the face with R, R के साथ कौन सा नहीं आना चाहिए, मतलब वही है, इसका हमें क्यूब बनाना है तो आर के साथ क्या नहीं आना चाहिए, मतलब आर का अपोजिट नहीं आना चाहिए ना। आपके पास जो फिगर आपको देखने को मिल रही है उसमें क्लियर है टी का अपोजिट क्या होगा, एक बॉक्स छोड़ के आगे चले जाओ तो टी का अपोजिट आर हो जाएगा, एस का अपोजिट क्यू हो जाएगा, बच गया यू और पी, वो अपोजिट हो जाएंगे। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा था आर के साथ क्या नहीं आना चाहिए था, तो आर के साथ टी बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए था। क्यों? क्योंकि टी तो अपोजिट है, एक ऑप्शन में टी देखने को मिल रहा था, वो करेक्ट आंसर हो जाता। इसी क्वेश्चन, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, अगर आपसे वो आर की जगह एस बोलता आप बोलते क्यू साथ में नहीं आ सकता है। आपसे वो यू का पूछ लेता, आप बोलते पी साथ में नहीं आ सकता है, क्योंकि ये अपोजिट वाले पेयर हैं। अपोजिट चीज साथ में कैसे आ सकती है? अगर अपोजिट वाली चीज साथ में आ जाएगी तो वो अपोजिट कहाँ की रहेगी? कंसेप्ट क्लियर हो रहा है? अगर हो रहा है तो अच्छी बात है, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। बस आप ये काम नहीं करते, वीडियो को शेयर नहीं करते, बाकी सब कुछ ठीक ठाक है। आगे चलते हैं, सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। अब यहाँ पर देखो क्या कहा गया है, four different positions of the same dice are shown. चार अलग अलग पोजीशन एक ही dice की बताई गई हैं। Select the letter that will be on the face opposite. हाँ, आपसे पूछा गया है एक ही dice है उसके चार अलग अलग डायग्राम बना के आपको दिखाई गए, तो बताओ बी के अपोजिट में कौन सा फेस होगा। यही कंसेप्ट लगने वाला है, टेंशन मत लो। अब आपके सामने तीन चार तरह के dice आपको देखने को मिल रहे हैं। जैसे आप एग्जाम्पल लेके चलते, आप ए और बी वाले dice की हेल्प ले लो। आपने कोई भी दो dice उठाना है, आपका काम बन जाएगा। आप अगर ए ऑप्शन और बी ऑप्शन की बात करते हो, वहां पर आपको देखने को मिल रहा है बी, डी और एफ, है ना, ये फॉर्मेशन है। सेकंड ऑप्शन में है बी, सी और डी। अभी आपको मैंने बताया था जब दो चीजें कॉमन होंगी, जब दो चीजें कॉमन होंगी जो बच गए वो अपोजिट हो जाएंगे। आपसे हालांकि यहाँ पे बी का पूछा गया था तो बी का अपोजिट आप यहाँ पे नहीं बता पा रहे। हम एक काम करते हैं, हम फर्स्ट और थर्ड के एग्जाम्पल लेके चलते हैं। फर्स्ट वाले ऑप्शन और थर्ड वाले ऑप्शन की हेल्प लेते हैं। तो फर्स्ट वाले में क्या है, बी, एफ और डी, और थर्ड वाले ऑप्शन में है सी, ई और डी, इस तरह से है। मैंने आपको क्या कहा था, चाहे नंबरिंग दी हो चाहे ये जो, जो मर्जी, तो आपको फर्क नहीं पड़ता। आप एक काम करो, जो कॉमन है उसको ले लो। कॉमन हमें मिल गया, कैसे घूमना है, घड़ी की तरह घूमना है, तो घूमना स्टार्ट करते हैं। हमारे पास आ जाएगा डी, बी और एफ, और यहाँ पे घूमेंगे तो डी, ई और सी हमारे पास आ जाएगा। तो आपसे पूछा गया था बी का अपोजिट, तो बी का अपोजिट यहाँ पर ई हो जाएगा। तो कंसेप्ट क्लियर हो गया, ऑप्शन नंबर ए में ई था। अगर एग्जाम्पल के तौर पे आप हेल्प लेते ऑप्शन नंबर फर्स्ट की और ऑप्शन नंबर फोर्थ की, तो ऑप्शन नंबर ए में आपके पास क्या था, यही था, बी डी एफ था ऑप्शन नंबर ए में। और ऑप्शन नंबर डी की अगर हम बात करेंगे, आपके पास था ए, सी और बी। इस केस में भी आपने देखा बी आपको अपोजिट देखने को मिल रहा है, है ना, इस केस में आपको बी अपोजिट देखने को मिल रहा है। तो आप घूमना स्टार्ट करते क्लॉकवाइज घड़ी की तरह, तो नंबर आते बी, एफ और डी, और यहां से घूमते तो बी, सी और ए। इतना पता है ए और डी अपोजिट है, सी और एफ अपोजिट है, तो A B C D E F ऐसे होते वन से लेकर सिक्स तक जाओगे तो अभी ई मिसिंग था तो बी का अपोजिट ई हो जाएगा, है ना। आप किसी किसी किन्हीं भी दो ऑप्शन को लेके आप अपना आंसर बता सकते थे। उम्मीद करता हूं आपको कंसेप्ट समझ आ रहा होगा। ये यही वाला कंसेप्ट आपके सामने देखने को मिल रहा है। जो भी अल्फाबेट्स आपको कॉमन दिए गए हैं उसको उठा लो और क्लॉकवाइज मूवमेंट करना स्टार्ट कर दो। एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी आया होता। अब कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो दो dice वाले कंसेप्ट पढ़ के गए होंगे, वो कह रहे होंगे चार वाला आ गया, मैं पेपर में अटेम्प्ट ही नहीं करूंगा, नेगेटिव मार्किंग भी है, तो टेंशन नहीं लेनी है, अटेम्प्ट आपको जरूर करना है।
जैसे बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की, थर्ड क्वेश्चन किस तरह का आपके एग्जाम में आया हुआ था। यहाँ पर आपको बोला गया है एक क्यूब इज मेड, फिर से एक शीट दी गई है आपके सामने, वो ओपन करके रखा गया क्यूब को और कहा गया क्यूब जो है वो बनाया जाता है उसको फोल्ड करके। अगर क्यूब बनता है तो कौन अपोजिट में आएंगे, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। अगर आप डायग्राम की तरफ ध्यान से देखोगे, टी का अपोजिट क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा, एक बॉक्स छोड़ के जाना है। क्यू का अपोजिट यू हो जाएगा, पी का अपोजिट आर हो जाएगा, ठीक है। ये पेयर हमने वैसे बना दिए। ऑप्शन नंबर ए में कहा गया था यू और टी अपोजिट हैं, बिल्कुल भी नहीं। बी में कहा गया था पी और क्यू अपोजिट हैं, ऐसा भी नहीं है। सी में कहा गया था एस और आर, एस और आर भी नहीं है। डी में कहा गया था Q and U, Q and U हमको देखने को मिल रहा है, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो एग्जाम में इस तरह का भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा था। अब आपको समझ आ रहा होगा एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे तो कैसे कवर करने, क्लियर हो रहा है। बाकी आपको बताना चाहूंगा टेलीग्राम ग्रुप जो आपके लिए बनाया गया है वो आप जाके ज्वाइन कर सकते हो, आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाला है। वहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स अपने डिस्कशन वगैरह करते रहते हैं, डाउट क्लियर वगैरह करते हैं, तो कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हो। और साथ ही साथ आपके लिए जो अगर हम टेस्ट सीरीज की बात करेंगे, टेस्ट सीरीज हम लॉन्च कर चुके हैं जिसमें अभी तक चार से पांच फुल लेंथ मॉक टेस्ट हम अपलोड कर चुके हैं। उसमें जो फर्स्ट वाला मॉक है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ अभी तक एक फ्री मॉक टेस्ट वहां पे अपलोड करा गया फुल लेंथ का, तो वो टेस्ट सीरीज पे आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। Aks Classes के नाम से एप्लीकेशन है। बाकी डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में लिंक भी प्रोवाइड करा जाएगा, वहां पे जाके भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो। फर्स्ट मॉक जो बिल्कुल फ्री है, इसी तरीके से एक दो फुल लेंथ के फ्री मॉक टेस्ट और आपके लिए आने वाले हैं, तो आप वो अगर ज्वाइन नहीं करना चाहते हो तो फ्री वाले मॉक टेस्ट भी जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा, आपको पता लगेगा कंपटीशन किस तरह का रहना है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पर कहा गया है two different position of the same dice are shown, दो अलग अलग पोजीशन सेम dice की बताई गई हैं, फिर नंबरिंग बताई गई है। बताओ फाइव के अपोजिट में कौन सा हो जाएगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको इस तरह से dice दिया हुआ है वन थ्री और फाइव, और दूसरे dice में आपको दिया हुआ है फोर फाइव और टू। आपको बताना था फाइव के अपोजिट में क्या हो जाएगा। तो सिंपल सा देखो, अगर क्लॉकवाइज घूमना स्टार्ट करोगे फाइव वन थ्री आ जाएगा, यहाँ पे क्लॉकवाइज घूमोगे घड़ी की तरह तो फाइव टू फोर हो जाएगा, थ्री का अपोजिट फोर, वन का अपोजिट टू, तो फाइव का अपोजिट क्या हो जाएगा one two three four five, six missing था तो सिक्स लगा दो, फाइव का अपोजिट सिक्स हो जाएगा, वन का अपोजिट टू था, थ्री का अपोजिट फोर था, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात है ही नहीं। ऑप्शन नंबर सी में सिक्स आंसर था, वो आपको करेक्ट आंसर हो जाना था। उम्मीद कर रहा हूँ आपको क्लियर हो रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, फिर से कहा गया है सेलेक्ट द dice, एक dice सेलेक्ट करो जो बन सकता है इसकी हेल्प से। कौन सा dice बन सकता है, आपको एक अनफोल्डेड फिगर भी दी गई है, फिर dice भी बनाए हुए हैं चार, तो बताइए कौन सा dice बन सकता था। हम एक काम करते हैं, अपोजिट वाला पैटर्न बना लेते हैं, जो अनफोल्डेड क्यूब है उसकी हेल्प से अगर हम देखेंगे फाइव का अपोजिट नाइन हो जाएगा, दूसरी तरफ दूसरी तरफ देखेंगे एट का अपोजिट फोर हो जाएगा, और क्या बच गया, टू का अपोजिट सिक्स आपको देखने को मिल रहा है। तो अगर हम ध्यान देंगे ऑप्शन नंबर ए की बात करेंगे तो अपोजिट पेयर साथ में नहीं आ रहे, बी में भी साथ में नहीं आ रहे। अगर हम ऑप्शन नंबर डी की बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर डी में आपको एट और फोर तो अपोजिट पेयर हैं, लेकिन ऑप्शन नंबर डी में एट और फोर आपको साथ में देखने को मिल रहे हैं। इसका मतलब वो वाला कंसेप्ट गलत है। ऑप्शन नंबर डी वाली फिगर तो बन ही नहीं सकती क्योंकि वहां पे अपोजिट पेयर साथ में आए हुए हैं। देखो ऑप्शन, इस क्वेश्चन के ऑप्शन कैसे थे, फर्स्ट ऑप्शन में था ओनली सी, आपको बताना था कौन सा बन सकता है, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन में ऐसा था। सेकंड ऑप्शन में कहा था सिर्फ सी और डी बन सकते हैं। थर्ड ऑप्शन में आपको कहा गया था सिर्फ डी बनेगा, और फोर्थ ऑप्शन में कहा गया था बी, सी और डी तीनों ही क्यूब बन सकते हैं। तो अगर देखा जाएगा तो डी तो बन ही नहीं सकता है क्योंकि डी में एट और फोर साथ में आ रहे थे, इसका मतलब ये भी कैंसिल हो जाएगा, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, बच गया ये, तो ये हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसके पीछे एक लॉजिक और लगता है, हालांकि अभी आपको मैं वो नहीं समझा रहा क्योंकि आपका काम यहीं से चलता जा रहा है। क्लियर हो गया? ये क्वेश्चन भी आपका एग्जाम में आया था, आप ये आराम से कर सकते थे। एक क्वेश्चन और देख लो, यहाँ पर आपको कहा गया क्यूब बनाया जाता है तो बताओ अपोजिट पेयर कौन से कौन से होंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है। आपने देखा यहाँ पर ई और एच अपोजिट हो जाएंगे, फिर हमारे पास डी और एफ अपोजिट हो जाएंगे, सी और जी अपोजिट हो जाएंगे। तो ऑप्शंस की बात करेंगे, पहले ऑप्शन में कहा गया था ई और डी, ई और डी तो अपोजिट नहीं है। बी में कहा था ई और एच, और ई और एच अपोजिट पेयर देखने को मिल रहा है, यहीं पे कहानी खत्म होगी। तो एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आया था, आपको सेकंड्स मतलब विद इन टेन सेकंड्स मैक्सिमम मैं बोल रहा हूँ, आप इसका आंसर बता पा रहे हो। तो क्या प्रॉब्लम है इस तरह के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में। इसी तरीके का आज हम एक लास्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो कि एग्जाम में आया हुआ था। यहाँ पर फिर से कहा गया दो डिफरेंट फेसेस जो हैं वो dice के बताए गए हैं, बताओ ए के अपोजिट में क्या हो जाएगा। अब देखो आपको फिगर कैसे दी हुई है, एफ ए और डी लिखा हुआ है। सेकंड क्यूब की बात करेंगे, वहां पे ए बी और सी दिया हुआ है। कॉमन क्या है, ए कॉमन है तो क्लॉकवाइज घूमना स्टार्ट कर दो, क्या आ जाएगा ए डी एफ। यहां से क्लॉकवाइज घूमोगे ए सी और एफ। आपसे पूछा है ए का अपोजिट क्या होगा, ए सी बी है ना, ए सी बी। आपसे देखो एफ का अपोजिट बी हो गया, डी का अपोजिट सी हो गया, ए का अपोजिट क्या होगा, तो यहाँ पे बच क्या रहा है, ए बी है, बी भी है, सी भी है, डी भी है, ई गायब था तो ई यहाँ पर ऐड कर दो, ए का अपोजिट क्या हो जाएगा ई, और ई आपको एक ऑप्शन में देखने को मिल रहा था। तो कंसेप्ट क्लियर हो रहा है कैसे क्वेश्चंस को करना है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ रहा होगा। एग्जाम में जो क्वेश्चंस आए थे वो आपको क्लियर करवा दिए। बाकी दूसरी बात यह कि यहाँ पर एक कंसेप्ट तो ये वाला लगा सकते हो जो आपको करवा दिया। कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन बोलता है कि आपको क्यूब दे दिया जाएगा अनफोल्डेड, आपको बोलेगा बताओ ऑप्शन चार दिए होंगे, चारों ऑप्शन में अलग अलग क्यूब बन रहा होगा, आपसे पूछेगा बताओ कि इस फिगर को फोल्ड करने पे कौन सा क्यूब बन सकता है, ठीक है, या कौन सा क्यूब नहीं बन सकता। जब क्यूब नहीं बन सकता तो आपको ध्यान रखना है अपोजिट फेस साथ में नहीं आने चाहिए। इसका मतलब अगर अपोजिट फेस साथ में आ गए तो वो क्यूब नहीं बन सकता, आपका वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। फिर भी किसी तरह का डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और वीडियो अच्छी लगी होगी तो शेयर जरूर कीजिएगा। हमारा Instagram जो है, Instagram और फेसबुक पेज हमारा jklatestinfo के नाम से है, वो जाके ज़रूर ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहती हैं जो कि आपके लिए बड़ी ज़रूरी रहती हैं। तो bye bye, take care, thank you, जय हिंद।